आजकल जब बजार से हम लोग वेजेटेबल्स लेके आते हैं तो कहीं न कहीं मन में ये डार जरूर होता है कहीं ऐसा तो नहीं ये वेजेटेबल्स भी संक्रमित हैं किसी ऐसे व्यक्ति ने इसे छुआ है जिसे शायद कोरोना हो सकता है तो हाउ डू टेक क्यार अव दिस वेजेटेबल्स अव फ्रूट्स की जो स्केन होती है वो पोरस होती है और अगर आप इसे साबुन के पानी से दोते हैं तो नाचुली वो इसके अंदर तक जा सकती है तो क्या करना चाहिए पहली बात तो ये समझ लीजिए केवल गुंगुने पानी से दोने से आप कर सकते हैं और तुभी डबली श्योर एक बहुत छोटी सी टिप आप फॉलो कीजिए मेरे पास है यहाँ पर बेकिंग सोडा यानि की मीठा सोडा खाने वाला सोडा जो होता है एक बोल में पानी भरिये और ये मीठा सोडा एक टीस्पून मैं इस बोल में मिला दे रही हूं इसको अच्छे से मिक्स कर दीजे और अब इस पानी में आप अपने फूट्स और वेजिटेबल्स को सोग कर दीजे बस दस मिनट के लिए आप इससे सोग करके रख दीजे फिर से एक बर क्लीन वाटर से वाश कर लीजे जितने भी रेजिडियूज इसके उपर लगे हुए होंगे वो अच्छे से क्लीन हो जाएंगे वाश ओ जाएंगे आपके फूट्स और वेजिटेबल्स बिल्कुल क्ली तो धाना कितना असान सा टिप अपनी वेजिटेबल्स और फूट के उपर से इंसेक्टिसाइड्स, पेस्टिसाइड्स, केमिकल्स और वाइरस को भी हटाने का